हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं Annapurna and welcome to my channel. आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ एक यूनिक icecream recipe जो बहुत ही ज़्यादा क्रीमी है, बहुत ही ज़्यादा यम्मी है, बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। आप देख सकते हैं ये दिखने में कितना ज़्यादा क्रीमी लग रहा है, खाने में भी उतना ही ज़्यादा टेस्टी है, उतना ही ज़्यादा यम्मी है। साथ ही ये हेल्दी है क्योंकि इसमें हम यूज़ करने वाले हैं वॉलनट्स। वॉलनट्स के हेल्थ बेनिफिट्स तो आप जानते ही हैं और इसमें हम लोग कोई भी प्रिजर्वेटिव्स यूज़ नहीं करेंगे। तो ऐसी tasty and yummy healthy coffee walnut ice cream आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ। तो इसके लिए मैंने लिया है फुल फैट या फुल क्रीम मिल्क, ये है डेढ़ कप। उसके अलावा इसमें मैं डाल रही हूँ दो टेबलस्पून शक्कर। शक्कर आप अपने टेस्ट के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा कर सकते हैं। उसके बाद ये है कॉर्नफ्लोर एक टेबलस्पून डालकर सारी चीज़ों को हमें अच्छे से मिक्स करना है ताकि कॉर्नफ्लोर की कोई गुठलियाँ इसमें ना हो। अब मैंने इसको अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसको मैं रख रही हूँ साइड में। अभी मैंने लिया एक बाउल, इसमें मैं डाल रही हूँ दो टीस्पून कॉफ़ी और चार टीस्पून जितना गर्म पानी है। डालकर इसे अच्छे से मिक्स करना है। मिक्स करके इसको भी हम रखते हैं साइड में। यहाँ पे मैंने इंस्टेंट कॉफ़ी यूज़ किया है। उसके बाद ये है वॉलनट्स, इसको मैं तोड़कर इसके छोटे-छोटे पीसेस कर लूँगी। वॉलनट्स इस तरीके से शेल निकले हुए भी मिलेंगे, आप वो भी यूज़ कर सकते हो या फिर इस तरीके से लाकर तोड़कर इसके भी आप छोटे-छोटे पीस करके यूज़ कर सकते हैं। जो आपके पास अवेलेबल है आप वो यूज़ कर सकते हैं। तो इस तरीके से मैं सारे वॉलनट निकाल कर इनके छोटे-छोटे पीसेस कर लूँगी। अब हम देखते हैं दूध। दूध आ, मैंने यहाँ पकने रख दिया है। गैस का फ्लेम स्लो है और इसे हमें कंटिन्यूसली मिक्स करते हुए पकाना है, नहीं तो ये नीचे बर्तन में लग जाएगा। लगने से आइसक्रीम में थोड़ा सा जलने का स्मेल आएगा। तो यहाँ पे इसे हमें इस तरीके से लगातार मिलाते हुए अराउंड चार मिनट तक के पकाना है धीमी आंच पर, या फिर आप स्पून को इस तरीके से पलट कर देखिए, अगर इस तरीके से लेयर बन रहा है मतलब हमारा ये दूध पक के रेडी है। अब मैंने गैस का फ्लेम ऑफ कर दिया और इसे मैं ठंडा होने रख दे रही हूँ। अब एक बड़े बर्तन में मैं व्हिपिंग क्रीम ले रही हूँ। ये पूरी तरीके से मेल्ट हुआ है बट ये ठंडा है। तो यहाँ पे मैंने डेढ़ कप व्हिपिंग क्रीम लिया है, लेकर मैं इसे अच्छे से फेंट रही हूँ। यहाँ पे इसको इतना फेंटने के बाद इसमें मैं डाल रही हूँ condense milk. Condense milk one fourth cup है। आप चाहो तो इसे स्किप भी कर सकते हो, बट मैं मार्केट स्टाइल में बना रही हूँ इसलिए मैं कंडेंस मिल्क डाल रही हूँ। डालकर इसे हमें अच्छे से बीट करना है। यहाँ पे बहुत ज़्यादा बीट करने की ज़रूरत नहीं है।
जब ये क्वांटिटी में दुगना हो जाए उतना हमें इसे बीट करना है। अब मैं इसमें डाल रही हूँ, ये है कोको पाउडर एक टेबलस्पून और जो कॉफ़ी हमने मेल्ट करके रखा था वो वो डालकर अभी सारी चीज़ों को मैं फिर से बीट कर रही हूँ। ये आइसक्रीम इंस्टेंट आइसक्रीम है, मतलब इसे हमें, हम तुरंत बना रहे हैं, इसलिए इसमें मैंने जीएमएस और सीएमसी का यूज़ भी नहीं किया है। अभी मैंने इसको अच्छे से फेंट लिया। उसके बाद जो दूध हमने पका के रखा था उसको मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ। आप चाहो तो इसे छान कर भी डाल सकते हैं। इसमें कोई गुठली नहीं है, इसलिए मैं डायरेक्ट डाल रही हूँ। अगर आपके दूध में थोड़ी सी भी गुठली होगी तो आप उसे छान कर ज़रूर डालिए। अब डालने के बाद इसे हमें थोड़ी देर और बीट करना है ताकि सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाए। जब सारी चीज़ें अच्छे से मिक्स हो जाएगी उसके बाद इसमें हम डाल रहे हैं कटे हुए वॉलनट्स। वॉलनट्स की जगह आप चाहो तो बादाम या जो ड्राई फ्रूट आपको पसंद है वो आप इसमें डाल सकते हैं। वॉलनट डालने के बाद इस तरीके से स्पैचुला से या स्पून से अच्छे से मिक्स करना है। अब यहाँ पे हमें बीट करने की ज़रूरत नहीं है। अब मैंने सारी चीज़ों को अच्छे से मिक्स कर लिया है। मिक्स करने के बाद इसे हम क्लीन रैप से या फिर सिल्वर फॉइल से अच्छे से रैप करेंगे। तो पहले मैं बर्तन को इस तरीके से पोंछ ले रही हूँ। पोंछने के बाद इसके ऊपर मैं थोड़े से और वॉलनट्स डाल के इसे मैं गार्निश कर रही हूँ। आप इसके ऊपर और कोको पाउडर डाल के भी गार्निश कर सकते हैं। मेरे कुछ फ्रेंड्स ने मुझे रिक्वेस्ट किया था कि बिना जीएमएस और सीएमसी के आप आइसक्रीम कैसे बनता है वो शेयर कीजिए, इसलिए मैं ये वीडियो शेयर कर रही हूँ। इसमें मैंने जीएमएस और सीएमसी का यूज़ नहीं किया है। सीएमएस का यूज़ करने से वो स्टेबलाइज़र का काम करता है, मतलब जो आइसक्रीम है उसे जल्दी पिघलने नहीं देता है। बट बिना सीएमसी और जीएमएस के भी ये आइसक्रीम बहुत ही ज़्यादा टेस्टी है। अब मैंने इसको क्लीन रैप से अच्छे से रैप कर लिया है। अगर आपके पास ये सब नहीं है तो आप किसी एयर टाइट डब्बे में डालकर फ्रीज़र में रात भर जमने के लिए भी रख सकते हैं। तो अब नेक्स्ट डे मॉर्निंग मैं आपको आइसक्रीम दिखा रही हूँ। आप देख सकते हैं ये बहुत ही ज़्यादा अच्छे से सेट हो गया है। अब मैं आपको इसे ओपन करके भी दिखा रही हूँ। तो अब ये अच्छे से सेट हो गया, जैसे कि मैंने बताया है। आप इसे एयर टाइट कंटेनर में या किसी स्टील के डब्बे में भी डाल के जमने रख सकते हैं। ये एक इंस्टेंट आइसक्रीम है। तो अभी मैं इसे निकाल रही हूँ। निकाल कर इसे मैं गार्निश करूँगी कटे हुए वॉलनट्स और कॉफ़ी के साथ। अगर आप इसमें सीएमसी का यूज़ करना चाहते हो तो जब हम दूध उबालते उस समय वन एट स्पून, बस वन एट स्पून जितना ही डालना है, डालकर आप अगर दूध को पकाओगे तो आपका आइसक्रीम जल्दी मेल्ट नहीं होगा। तो अभी मैंने निकाला है आइसक्रीम को। अब आप भी इसे ज़रूर बनाइए और अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब भी ज़रूर करें। Thank you.